हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 6th Class के लिए NCERT math chapter number 1 Knowing_Our_Numbers। Try these है ये पेज नंबर 13 का ट्राई these number ये है 2, पेज नंबर 13 के ऊपर। उसका क्वेश्चन नंबर ये 2 है जो अभी हम कर रहे हैं। दिस वन, एक ट्राई these ये था इस 13 नंबर पेज के ऊपर, एक ट्राई these ये है, इसका जो पार्ट है ये सेकंड, ये है पेज नंबर 14 के ऊपर। तो हमने ए से लेकर क्वेश्चन नंबर 2 के ए से लेकर के सी पार्ट तक कर लिए थे, जिसमें कि ये टेबल दे रखी है, एप्पल्स, ऑरेंजेस, कॉम्स, इनका रेट दे रखा है और यहाँ पर ये अमाउंट दे रखी है या नंबर दे रखे हैं जो कि बेचे गए, राइट। अब जो, आ, रमन को कितनी अमाउंट मिलती है ये सब आइटम बेच करके, एप्पल्स बेचे तो उसे कितना प्राइस मिला, ऑरेंजेस पर भी इसी प्रकार से, कॉम्स, टूथब्रशेस, इन सब आइटम पर उसे कितने रुपए मिलते हैं, हमें ये निकालना है, right. Make a table showing how much money Raman received from selling each item. हमें क्या करना है, एक टेबल बनानी है और हमें ये बताना है कि रमन को कितनी अमाउंट मिलती है इन सब आइटम को बेच करके। फिर इसको हमें करना है arrange the entries of amount of money received in descending order. फिर उसे हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है, ठीक है। Find the item which brought him the highest amount. हमें वो आइटम बताना है जिसको बेच करके रमन को सबसे ज़्यादा अमाउंट मिली हो और वो अमाउंट कितनी है हमें वो निकालनी है। Is that clear? Hope so आपको अच्छे समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। तो अब इसके सॉल्यूशन को करते हैं। Let us do. तो ये मैंने टेबल तैयार कर ली। जो सामान है वो है ये अलग-अलग एक कॉलम के अंदर, प्राइस एक कॉलम में आ गया और जो सेल हुई चाहे वो वेट के अंदर हो चाहे वो नंबर के अंदर हो इनमें, तो वो भी मैंने यहाँ लिख दी। अमाउंट विच रमन गोट, वो अमाउंट जो कि रमन को मिली वो लिखेंगे यहाँ पर इन रुपी। तो फिर अब करेंगे जैसे कि ये रेट है 40 पर केजी, यानी कि एक किलो का वेट 40 रुपी है, तो इतने किलो का वेट कितना होगा, सॉरी इतने किलो वेट का जो अमाउंट है वो कितना होगा, इस रेट से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब 2457 मल्टीप्लाई में 40। क्लियर है? तो वो क्या आएगा, 2457 मल्टीप्लाई फोर्टी, तो फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, जीरो बाद में लगा देंगे। फोर सेवन जा twenty eight, eight two four five जा twenty, twenty and two twenty two, two two four four जा sixteen, sixteen two eighteen, eight one, four two जा एट, एट एंड वन नाइन, तो नाइन एट टू जीरो, एक ये जीरो पीछे लगा देते हैं जब ये अगर फोर्टी होता तो इसकी सीधी जीरो लगा दी, ठीक है। Ninety eight thousand two hundred eighty rupee आती है। इसी प्रकार से ऑरेंजेस है वो उसका रेट है थर्टी रुपी पर के जी और इतने ऑरेंजेस बेचे गए तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे इसके रेट से। भाई अगर एक किलो का वेट थर्टी रुपी है तो थ्री थाउजेंड फोर के जी का वेट कितना, सॉरी जो अमाउंट है वो कितना होगा, क्लियर है ना। एक किलो का जो प्राइस है वो थर्टी रुपी है तो थ्री थाउजेंड फोर किलो का प्राइस कितना होगा, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें अमाउंट मिलती है, इसको इससे मल्टीप्लाई करके थर्टी मल्टीप्लाई थ्री थाउजेंड फोर, ये तो सीधी सी मल्टीप्लिकेशन है तो थ्री से पहले तो जीरो लगा देते हैं, थ्री से इसको मल्टीप्लाई करें तो हमें अमाउंट मिलती है थ्री फोर जा ट्वेल्व, वैसे करके देखते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। थ्री फोर जा ट्वेल्व, टू आया यहाँ पे वन, थ्री जीरो जा zero, zero and one one, three zero जा जीरो, थ्री थ्री जार नाइन, और थर्टी का ये एक जीरो पीछे आ जाएगी जो पीछे थर्टी था, ठीक है, nine zero one two zero ये अमाउंट आ जाएगी। इसी प्रकार से इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे और हमारी वैल्यू आएगी ये। आप इसे कॉलम वे से मल्टीप्लाई करके देखेंगे, थ्री जीरो जा जीरो, थ्री सिक्स जार एटीन, एटीन वन, थ्री सेवन जा twenty one, twenty one and one twenty two, two two, three two जा सिक्स, सिक्स टू एट, थ्री टू जा सिक्स, और फिर ये वाली अमाउंट है, इसमें तो सीधा सही हिसाब है, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो पीछे जीरो आ जाएगी, ठीक है ना। एक की अमाउंट, एक की जो है वो प्राइस दे रखा है टेन रुपी, तो इतने का प्राइस होगा, पीछे टेन से मल्टीप्लाई करने पर पीछे एक जीरो आ जाएगी, तो जो अमाउंट है वो होगी ये। और ये तो और भी आसान है, सीधा वन है और इतनी जो पेंसिल्स है वो इतनी बेची गई है और एक पेंसिल की अमाउंट है वन रुपी, तो thirty eight thousand five hundred thirty pencils की अमाउंट कितनी होगी, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे हम, मल्टीप्लाई वन सो करके दिखा देंगे ताकि टीचर्स है वो को ये रहे कि हाँ भाई तरीके से कर रखा है, ठीक है। और अब इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, कैलकुलेशन तो आसान ही दे रखी है, ज़्यादा बड़ी वाली कैलकुलेशन नहीं दे रखी, जीरो जीरो की वजह से ये आसान हो जाता है कैलकुलेशन करना।
जो नोटबुक्स है वो फोर्टी थाउजेंड टू बेची गई है और एक नोटबुक की कॉस्ट सिक्स रुपी है, तो फोर्टी थाउजेंड टू नोटबुक्स की कॉस्ट कितनी होगी, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई सिक्स करेंगे और हमें आंसर मिलता है सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व किया वन आया, फिर सिक्स जीरो ज़ा जीरो किया, सिक्स जीरो ज़ा जीरो, जीरो एंड वन वन, और ये दो जीरो बच गई, इनसे मल्टीप्लाई करेंगे तो डबल जीरो आ जाएगी। और सिक्स को फिर फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। आप इसे कॉलम वे से मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इतना आ गया। इसके बाद है ये वाला सोप केक्स है, वो एक केक सोप केक यानी कि साबुन की जो टिकिया है वो आठ रुपये की है, तो ट्वेंटी थाउजेंड फाइव जो टिकिया है उनकी कॉस्ट कितनी होगी, रमन को कितने अमाउंट मिलेगी, इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे एट से, इज इक्वल टू एट को जब फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट फाइव जब फोर्टी है, तो फोर्टी तो वैसे का वैसा लिख देंगे क्योंकि आगे वाली जीरो है, राइट, क्योंकि एट फाइव जब फोर्टी, जीरो फोर बच गया, एट जीरो या जीरो, जीरो एंड फोर फोर, दो जीरो की को जब एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो जीरो आ जाएगी, और जब एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा। Is that clear? Very good. तो ये मिलता है इसको जो अमाउंट है one lakh sixty thousand forty, ये अमाउंट मिलती है। Is that clear? Good. अब ये इतना करने के बाद हमें जो क्वेश्चन है वो ये है कि यहाँ पर arrange the entries of amount of money received in descending order, हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है। उससे पहले था कि हमें टेबल बनानी थी, ये टास्क तो हमने कंप्लीट कर दिया। अब जो नेक्स्ट टास्क है इस एंट्रीज को हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है। क्लियर है? डिसेंडिंग ऑर्डर में ये करेंगे। डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है कि सबसे पहले सबसे बड़ी अमाउंट, फिर उसे छोटी, फिर उसे छोटी। अब आप ये कोमा लगाने की वजह से थोड़ा सा ये आसान हो जाता है और अब हम देख सकते हैं कि कौन सी अमाउंट सबसे ज़्यादा है। ये अमाउंट वन लाख सिक्सटी थाउजेंड है, ये टू लाख फोर्टी इससे बड़ी हो गई, और ये टू लाख फिफ्टी थ्री ये इससे भी बड़ी होगी, और टू लाख फिफ्टी थ्री से बड़ी कोई भी अमाउंट यहाँ पर नहीं है। इसका मतलब पहले अमाउंट आएगी ये वाली, ओके, इसके बाद यहाँ सेमी कॉलन का इस्तेमाल किया हमने, थोड़ा सा गैप दे दिया ताकि ये मिक्सिंग ना हो। Two lakh fifty three thousand के बाद इसको हटा दें तो इसके बाद बड़ी वैल्यू ये वाली है, तो ये लिख दी। उसके बाद है टू लाख फोर्टी थाउजेंड के बाद लैक्स के अंदर, और यहाँ पर कोई और नहीं, ये बस ये वाली है, तो ये वाली अमाउंट आ जाएगी। और अब इसके बाद one lakh sixty thousand forty के बाद कोई और बड़ी अमाउंट इसको छोड़ दे तो आ, ये वाली अमाउंट रहती है, फिर ये वाली अमाउंट रहती है, फिर रहती है हमारे पास और कोई नहीं है, ये वाली फिर होगी फिर, राइट। कोई रह जाएगी तो फिर बाद में देख लेंगे, ठीक है ना। Ninety eight thousand two hundred eighty के बाद अब कोई और यहाँ पर ये वाली है। अब इसके बाद ये वाली रह गई sixty eight thousand two hundred eighty, और जो एक जो मुझे लगता है रह गई वो ये वाली है बस। अब एक बार काउंट करेंगे कि कोई रह ना गई हो। टोटल है one two three four five six seven, seven हो गई और सेवन ही आइटम है क्या? One two three four five six seven, सातों की सातों जो है हमने सारी लिख ली और ये सारी डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर है। क्योंकि इसमें अमाउंट के लिए कहा था इसलिए मैंने सबके साथ रुपी का निशान लगा दिया। तो ये वाला टास्क भी अब कंप्लीट हुआ कि इसे डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना था। फिर है find the item which brought him the highest amount. हमें वो आइटम बताना है जिसके अंदर उसे हाईएस्ट अमाउंट मिली होगी। तो ऑब्वियसली जो पहला हमारा आइटम आया था वो यही था, तो वो हम लिखेंगे आंसर के अंदर। कॉपी नहीं हुआ, दुष्ट, अभी कर लेते कॉपी इसको। चलिए ये हो गया the amount which brought him the highest, the item which brought him the highest amount is equal to वो ये वाला है आ, जिसमें मिला था two lakh fifty three thousand six hundred seventy, वो है ये टूथ ब्रशेस, राइट। तो ये हो गया हमारा एक आंसर और एक टेबल हो गई जो पहला पूछा गया था काम, दूसरा डिसेंडिंग ऑर्डर में करना, और जो तीसरा काम था कि वो आइटम बताना था कि कौन सा है। अब इसकी अमाउंट बतानी है। नेक्स्ट जो टास्क हमें इसमें करना है, how much is this amount. तो ये हुआ नेक्स्ट टास्क जो हमें अभी करना है। तो वो अमाउंट जो है वो है जो हमने अभी आ, सबसे पहली वाली अमाउंट है।
The amount, the highest amount is, वो है दिस वन 2,53,670। तो आपने देखा हमने इसको किस प्रकार से किया। होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई अगर, आ, दिक्कत है, कुछ कमी रह गई हो या आपको समझ में ना आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। बशर्ते आपको कमेंट बॉक्स के अंदर वो टाइमिंग लिखनी होगी कि जैसे 4:30, ताकि मुझे सारा वीडियो ना देखना पड़े, क्योंकि उसमें मैं पढ़ा भी रहा होता हूँ और आपके लिए ही सोच भी रहा होता हूँ, तो वो टाइम वेस्ट ना हो। या फिर कोई और टाइमिंग जैसे 5 मिनट 9 सेकेंड के ऊपर है वो प्रॉब्लम, तो आप ऐसे टाइप कीजिए और उसके बाद अपनी जो प्रॉब्लम वो लिख दीजिए। तो मैं सोल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा, आपको बताने की, आपकी जो हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत है तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम करेंगे नेक्स्ट कोई सोल्यूशन इसी का ट्राई दीज या कुछ और जो थिंक डिस्कस एंड राइट, अगर कुछ और चीज़ें आ जाती है जो आपके लिए बेनिफिशियल हो वो करेंगे। Thank you, bye.